मिस्टर एक्स की तरफ से आप सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मित्रों, आज तारीख जनवरी सन 2019 रात्रि के नौ बजने वाले हैं। आज जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा, अड़सठ हज़ार पाँच सौ के बारे में स्पेशली मैं बात करना चाहूँगा। तो आज एक अच्छी बहस तीस तीस तैंतीस की कट ऑफ वालों की तरफ से हुई, लीगल टीम के वकील साहब की तरफ से हुई, और मुद्दा ये रखा गया कि जो सीटें बची हुई हैं वो अलॉट कर दी जाएँ। जज साहब ने भी पूछा कि इन सीटों का आप क्या डिस्पोजल है, गवर्नमेंट से ये पूछा गया है, तो अभी गवर्नमेंट के सामने भी ये मजबूरी है कि इनको तो ख़त्म नहीं करेगा। उन्होंने काउंटर इस फेवर में लगाया हुआ है, सारी चीज़ें सरकार ने बोल रखी हैं, तो इसके ख़िलाफ़ में तो खड़ा होना बहुत ही मुश्किल है। तो मित्रों, काफ़ी दिनों बाद जैसा ही कि ये हो रहा था कि बहस नहीं हो पा रही है, ठीक है चलो कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त आए, बहस हो तो अच्छे से हो और सब्र रखना चाहिए। अब कुछ लोग ऐसे ये सोच रहे होंगे कि सत्रह या अट्ठारह तारीख को केस फाइनल हो जाएगा। दोस्तों, इतनी जल्दी केस फाइनल होना बहुत मुश्किल होता है, कोई भी केस क्यों ना हो, चाहे कितना भी मजबूत आप क्यों ना हो, सामने वाले को मौका दिया जाता है अपनी सारी बातें रखने का, ठीक है। तो दो तीन तारीखें मेरे हिसाब से और लगेंगी, तो उसके बाद शायद आपका केस फाइनल हो जाए। मैक्सिमम दो या तीन तारीखें लगेंगी जिसमें दो तीन अच्छी बहस होंगी। बाकी काफ़ी चीज़ें आपके आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव चीज़ें निकल के आ रही हैं अभी, और काफ़ी मैं ये उम्मीद करता हूँ किसी भी तरीके से कि आपका जो बात है वो बन जाएगी, ठीक है। तो मित्रों, बाकी उनहत्तर हज़ार से मैं ज़्यादा कुछ इन्वॉल्व नहीं होना चाहता हूँ। उनहत्तर हज़ार में जैसा भी चल रहा है ठीक है, कट ऑफ हटेगा तो भी ठीक है, ना हटेगा तो भी ठीक है, लेकिन कट ऑफ अगर हटता है तो ये मैं, मुझे ऐसा लगता है, ऐसा मेरा अनुभव के हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि सरकार अगले ही दिन डबल बेंच चली जाएगी अगर कट ऑफ हटेगा भी तो। लेकिन मुझे उससे कोई समस्या नहीं है, हटे, ठीक है, क्योंकि आपको पहले बताना चाहिए, शर्तें, ज़्यादा नियम शर्तें पहले एग्ज़ाम से पहले आपको क्लियर करनी चाहिए कि क्या शर्तें हैं किसी भी एग्ज़ाम की। जैसा कि तीस तैंतीस में था, तीस तैंतीस शर्तें थी, उसी हिसाब से कट ऑफ नहीं, ये भी एक शर्त थी। बाद में आप बताएं, ये गलत चीज़ हो जाती है। बाकी मैं उनहत्तर हज़ार में ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होना चाहता हूँ, मैं सिर्फ ये कह देना चाहता हूँ कि मित्रों, अब जो है मंजिल काफ़ी नज़दीक है और उम्मीद रखिएगा तो आपको जल्दी ही मंजिल मिल भी जाएगी। कुछ लोगों को मैं ये चीज़ कह देना चाहता हूँ मित्रों, आपके स्टैंडर्ड्स काफ़ी डबल हैं, आप काफ़ी डबल स्टैंडर्ड से हर एक चीज़ें देखते हो। और मैं स्पेशली उन लोगों के लिए बोल देना चाहता हूँ जो लोग ये कहते हैं कि आप घर में बैठकर सारी रिपोर्ट्स चाहिए उनको। मित्रों, अब लीगल टीम जो काम है, भी कोई टीम कार्य करती है, वो कोई मीडिया रिपोर्टर तो है नहीं ना, उनका काम है कि आपको खबरें पहुंचाना। अगर ऐसा है तो फिर काम करने वाले लोग हैं वो काम नहीं कर पाते, खबरें ही पहुंचाते रहते हैं। लेकिन आप लोगों को जो आपको हीरो जो बनाना होता है वो उन लोगों को बनाना होता है जो आपके पास डेली अपडेट्स देते रहते हैं। आपको कुछ उल्टी सीधी बातें बताएंगे, जो आपको अपडेट्स देंगे, आपके मन मुताबिक बात होंगी तो आपको वही लोग अच्छे लगने लगते हैं।
तो मित्रों, अगर अपडेट ही चाहिए तो काम नहीं हो पाएगा। और अगर काम करने वाला व्यक्ति को मीडिया कर्मी हो तो फिर कोई मतलब नहीं है। मैं एक बार बता दूँ आपको, अगर आपके हिसाब से तो फिर अंजना ओम कश्यप को इंडिया का प्राइम मिनिस्टर होना चाहिए। <clears throat> क्यों, गलत कहा नहीं ना? तो दोस्तों आपको खबरें दी जाएँ, ये ज़रूरी नहीं है। जिसको खबरें चाहिए लखनऊ जाइए, खबरें लेके आइए। साफ साफ किसी मित्र ने बहुत अच्छी पोस्ट डाली थी, जिसको घर में बैठकर खबरें चाहिए उनको खबरें ना दी जाएँ। बहुत अच्छी बात कही थी, मैं इसका पूरी तरीके से तरीके से सपोर्ट करता हूँ। ठीक है, तो बात ये है। और दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूँ, आप लोग कल के दिन को बोलते हैं कि सुनवाई नहीं हो रही, उन्हीं लोगों को कोसने लगते हो। आज सुनवाई हो गई, जिस दिन काउंटर आया था उस दिन के भी रिएक्शंस मुझे अभी अभी भी आपको याद हैं कि आप, आपके उस दिन क्या रिएक्शंस थे। और उसके बाद नहीं हुई सुनवाई, चलो ठीक है, आपका लक ख़राब रहा होगा, जो भी बातें रही होंगी, ऐसी बात तो नहीं कि एफर्ट में कमी रही है। उसके बाद चलो नहीं हुई तो आपने फिर उन्हीं लोगों ने कोई ख़राब रिएक्शन देना शुरू कर दिया। आज सुनवाई होगी तो आप आज लोग अच्छा रिएक्शन देना शुरू कर दें, कल के दिन को फिर ख़राब रिएक्शन देना शुरू कर देंगे। ठीक है मित्रों, तो ऐसा किसी को शो में रह के सारी चीज़ें झेलने का कि लखनऊ में रहने का किसी को शौक है इतना बड़ा, अच्छा इतने बढ़िया इस कंडीशंस में रह रहे कि फाइव स्टार होटल में वो लोग रुके हुए हैं, है ना। तो मित्रों अपने स्टैंडर्ड्स क्लियर रखिए, आपको किसको सपोर्ट करना है किसको नहीं करना है। करना है तो ढंग से करिए, नहीं करना तो बिल्कुल मत करिए, ठीक है। और जो लोग धरने में नहीं आते हैं, एक दिन में आप बिलबिला जाते हो, दूसरे दिन के लिए आपको बोला जाए कि एक दिन और धरना चलेगा तो आप लोग रोने लगते हो, सच बताऊँ मैं। और उन लोगों की कंडीशन सोच कर देखिए जो चार या पाँच महीने से लखनऊ में ही पड़े हैं, ठीक है। चलिए आज उनका थोड़ा बहुत रहने का सेटलमेंट हो गया, लेकिन शुरुआत में तो कोई सेटलमेंट नहीं था ना। एक डेढ़ महीना तो कैसे रहे हैं वो मुझे पता है आप लोगों को। तो मित्रों कुछ बोलिए तो सोच समझ कर बोला करिए। आप लोग ऐसे ही बोल देते हैं कि नहीं सुनवाई हो रही है, कुछ करना ही है, ऐसा है वैसा है। तो मित्रों ये चीज़ें अच्छी नहीं लगती आपको। अगर आपको नहीं है तो वहाँ देखिए, सारी चीज़ों से अवगत होइए, जब जाके आप किसी के बारे में बोलेंगे तो अच्छा रहेगा। बेसलेस किसी पर आरोप लगाना बहुत गलत बात होती है, भले ही कोई भी व्यक्ति क्यों ना हो, मैं भी क्यों ना हो, कोई भी हो, मैं किसी के बारे में गलत बोलूँगा ये मुझे अधिकार नहीं है। ठीक है मित्रों, तो बाकी देखिए आप मैच्योर आदमी हैं, आप धरने में नहीं आते हैं, यह आपकी गलत बात है। आप खुद धरने में नहीं जाते हो, एक दिन धरने में नहीं जाते हो, आप लोग उम्मीद करते हो कि दूसरा व्यक्ति सारा कार्य आपको सिर्फ पैसों के बलबूते करके दे दे, तो दोस्तों आपने कोई नौकर नहीं रखा है। काम आपके प्रति लिए कौन करता है? पैसा लेता है, काम करता है। कौन करता है? जो आपका नौकर होता है। यहाँ पर कोई आपका नौकर नहीं है, आपका सहयोगी जरूर हो सकता है, कोई नौकर नहीं है। तो आपका ये हक नहीं बनता उसके बारे में ऐसी उल्टी सीधी चीज़ें बोलने का, भले ही कोई भी व्यक्ति क्यों ना हो, भाई भले ही मैं भी क्यों ना हो, मैं किसी के बारे में नहीं बोल सकता। और मैंने जब दर्द झेला है लोगों का, मैंने देखा है, इसलिए मुझे पता है क्या क्या पीड़ा है लोगों की।
तो आप खुद धरने में भी जाना पसंद नहीं करते, एक मेल करना पसंद नहीं करते, एक ट्वीट करना पसंद नहीं करते। और मैंने क्या बोली थी आपको, यही बात बोली थी ना कि आप धरने के लिए तैयार नहीं हैं, कितनी भीड़ हुई। आपकी कंडीशन मुझे पता है क्या कंडीशन है, लेकिन आप दूसरे से ही उम्मीद पूरी रखते हैं कि वो आपको सारा कार्य करके दे। तो ये डबल स्टैंडर्ड हुआ कि नहीं हुआ मुझे ये बताइए। आप अपने से भी तो उतनी उम्मीद रखिए जितना दूसरे से रखते हैं। चार दिन कोर्ट के चक्कर लगाकर देखिए या किसी आसपास रहने वाले व्यक्ति से पूछ कर देखिएगा ये बात, जो लगातार केस लड़ता आ रहा है कि केस कैसे लड़े जाते हैं। अगर नहीं है तजुर्बा तो बोलने का हक नहीं है, जिसको तजुर्बा हो वो बोले, सही लगती है बात। और मित्रों, आपको अगर ये लगता है कि अपडेट दी जाए तो कोई मीडिया कर्मी नहीं है, मैं बता दूँ। कोई आपके लिए सिर्फ इसलिए नहीं बैठा कि आपको टाइम से अपडेट दी जाए, ये काम नहीं है उन लोगों का। उन लोगों का काम सिर्फ इतना है कि केस कैसे चल रहा है, केस कैसे लड़ा जाए, ये काम है, ये देखा जाए, ढंग से देखा जाए। इसके अलावा ये अपडेट्स देना किसी की जिम्मेदारी नहीं बनती, इवन मेरी भी नहीं बनती, और ना ही मैं अपडेट देने के पर्पज़ से कभी आता हूँ। आपको बता देता हूँ जो मुझे ठीक लगे, भले के लिए जो ठीक लगता है वो चीज़ें आप, आपको अवगत करा देता हूँ, सारी अपडेट भी उचित नहीं समझता आप लोगों को, और दूंगा तो फिर मतलब नहीं बनेगा, है ना। तो मित्रों अब देख लीजिए, आप तोल मोल के बोला करिए प्लीज़। आपसे हाथ जोड़कर विनती है, आप समझदार लोग हैं, काफ़ी सभ्य लोग हैं, शिक्षक बनने वाले हैं, आज नहीं तो कल बन जाएंगे, ये भी मैं आपको पूरी उम्मीद दिला देता हूँ, ठीक है। तो मित्रों, और मैं एक बात बता दूँ आपको, उनहत्तर हज़ार में भी बहुत से गुल खिलने बाकी हैं। उनहत्तर हज़ार में जो लोग सोच रहे हैं चयन हो जाएगा, भले ही आपके एक सौ दस से एक सौ पंद्रह बाद में हो जाए, मुझे कोई वो नहीं है, शंका नहीं, मुझे कोई दुश्मनी नहीं है आप लोगों से मित्रों, लेकिन इसमें काफ़ी चीज़ें होनी बाकी हैं। अड़सठ हज़ार पाँच सौ में काफ़ी चीज़ें हो चुकी हैं, काफ़ी बुरे दिन देख चुके हैं अड़सठ हज़ार पाँच सौ वाले। उनहत्तर हज़ार वालों को शायद अभी जो नए नए आए होंगे उनको नहीं पता, अड़सठ हज़ार पाँच सौ वाले जो उनहत्तर हज़ार में चयनित होंगे या नहीं होंगे उनको सारी चीज़ें पता हैं। तो इतनी जल्दी व्यवहार बदलना या इतनी जल्दी अपने आप को बदलना या इतनी जल्दी सोच लेना कि सारे कार्य तसल्ली से हो जाएंगे, बहुत मुश्किल कार्य होते हैं। बाकी मैं दुश्मन नहीं हूँ, किसी भर्ती विरोधी नहीं हूँ, लेकिन मित्रों हर एक चीज़ के लिए, हर एक सिचुएशन के लिए तैयार रहना, अपने मन को तैयार रखना बहुत ज़रूरी है। एक वही बात कहते हैं, prepare for the worst and hope for the best. सबसे अच्छे के लिए उम्मीद करिए और आपके लिए तैयार भी रहिए। तो मैं बता दूँ, अभी भी सब्र रखने की ज़रूरत है, अत्यंत उतावलापन दिखाने की ज़रूरत नहीं है। जैसा आप हैं नॉर्मल रहिए, ठीक है। कोई ज़्यादा उतावलापन करने की ज़रूरत नहीं है। जब तक जीत ना जाए, जब तक आपके हाथ में ज्वाइनिंग लेटर ना आए, जब तक मैं उतावलापन मुझे पसंद नहीं है। जिस दिन लेटर आ जाएगा उस दिन मैं भी उतावला हूँ आपके साथ में। कुछ लोग सामने क्यों नहीं आते, मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ जिस दिन आप लोगों को ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा उस दिन मैं आपके सामने आ जाऊँगा। फिर आप मुझे बताइएगा कि कितने लोगों ने मुझे पैसा दिया या क्या दिया, ठीक है? काफ़ी लोगों ने तो शायद देखा भी नहीं होगा आपसे, आप में से नब्बे परसेंट लोगों ने तो शायद मुझे देखा भी नहीं होगा। खैर छोड़ दीजिए सारी बातें, ज़्यादा बातें नहीं करूँगा, बहुत समय हो गया है। उम्मीद करूँगा कि अच्छे दिन आपके जल्दी आएँगे और ये मैं ये पूरी उम्मीद के साथ कह सकता हूँ कि आपकी मंजिल दूर नहीं है। लेकिन मित्रों, ऑर्डर भी हो जाएगा तो भी आपको अपना दमखम दिखाना पड़ेगा, ये मैं आपको अभी भी आज भी बोल दे रहा हूँ। सारी कड़वी बातें बोलूँगा तो ये भी बोलूँगा, आपको इतनी आसानी से ऑर्डर होने के बाद भी नियुक्ति नहीं मिलेगी, उसमें भी मेहनत करनी पड़ेगी। आप समझ रहे हैं मेरा कहने का मतलब क्या है। धन्यवाद।